AD is perpendicular bisector to BC इसका मतलब क्या है? AD BC पे perpendicular bisector है पहला चीज perpendicular perpendicular का मतलब 90 degree का अंगल बना रहा है यानि की AD 90 degree का अंगल बना रहा है BC पे दूसरी चीज bisector भी है मतलब BC को दो equal part में divide कर रहा है मतलब यह इसके वराबर हो जाएगी तो जब भी perpendicular bisector तुम्हारे question में आए और तुम्हों से given में लिखना हो तो कैसे लिखोगे? given में हमेशा AD perpendicular है सबसे पहले के उठाओ AD perpendicular है मतलब ADB और ADC यह दोनों के दोनों क्या है? 90 degree के second thing is bisector भी है AD BC को bisect कर रहा है दो equal part में काट रहा है यानि कि ऊपर से ऐसे खंजर आया और BC को काट दिया दो अलग पार्ट में B से काटा यानि कि BD CD के बराबर हो जाएगा BD CD के बराबर हो जाएगा और जो किसके बराबर होगा? BC के आदे के यह हमेशा लिखना यह वाली लाइन भी बहुत important है काम में आती है कि BD CD के बराबर है और यह दोनो BC के आदे के बराबर है ओके